टीवी एक्ट्रेस तुनिसा सर्मा के सुसाइट केस में हर रोज नए खुला से हो रहे हैं एक्ट्रेस ने 24 दिसंबर 2022 को अपने बॉइफरेंड सिजान खान के साथ ब्रेक अप के बाद आत्पहत्या कर ली थी ब्रेक अप की वज़े से तुनिसा डिप्रेसन में थी इस केस में अब तुनिसा की एक दोस्त की रया लबीब भिखुल कर सामने आ गई है रया ने दावा किया है कि सिजान एक ही समय में कई महिलाओं को डेट कर रहा था उसके कई लड़कियों से अफेर्स दे और उसने एक साथ छे से दस महिलाओं के साथ सारी रिक संबंध भी बनाए थे इंडिया टूडे के साथ बादचीत में रया लबीब ने सिजान खान को प्ले बोई करार दिया है उन्होंने दावा किया कि सिजान की एक्स गर्फरेंड ने उन्हीं ये सारी जानकारी दी है करिब चार महिने पहले जब उस लड़की को सिजान की नई गर्फरेंड तुनिसा सर्मा के बार में पता चला था तो वो भी तूट गई थी रया ने अपने बयान में सिजान पर गंभीर आरोप लगाती हुए कहा कि तुनिसा डिप्रेसन में थी और उनका इलाज चल रहा था वह इसके बारे में बात नहीं करना चाहती थी तब उनके कोईश्टार सिजान ने प्यार का वादा करके अपनी सेक्सूल नीट को पूरा करने के लिए कई महिलाओं का इस्तिमाल गिया था वह उन सभी को धोखा दे रहा था शुरुवात में सिजान को भी तुनिसा से प्यार था और स्क्रिन पर दोनों की जोड़ी अच्छी लगती थी लेकिन ये सच है किसी जान उनके साथ केवल सक्स के लिए रिलेसंसिक में आया जब साधी या रिस्ता निभाने की बात आई तो उसे प्यार में कोई दिल्चस्पी नहीं थी उसने तुनिसा के साथ भी ऐसा ही किया और बाद में उसके साथ रिस्ता तोल लिया दोनों के बीद जरूर किसी तीसरे को लेकर जगडा हुआ होगा यही कारण है कि तुनिसा ने अपनी जान ले ली रयाल आभीब ने तुनिसा की प्रेगनंसी को लेकर भी दावे किये हैं उन्होंने कहा ये बहुत पॉसिबल है कि तुनिसा सर्मा प्रेगनंट थी हो सकता है कि सुसाइट के वक्त ना हो लेकिन पहले प्रेगनेंट हो सकती थी और गोलियां खा कर अबोर्शन कराया होगा मैं निश्चित रूप से नहीं जानती लेकिन मह किसी बात को लेकर बहुत टेंसन में थी हाला कि रया ने कंफर्म किया कि तुनिसा सिजान के प्यार में पागल थी और साधी करना चाहती थी बता दे कि एक्ट्रिस रया लवीप इसले 2-3 सालों से तुनिसा को जानती है तुनिसा के सुसाइट से पहले रया उनसे मिली थी तुनिसा उदास और टेंसन में लग रही थी वल रया लवीप के इस खुलासे के बाद आप सब की क्या है राय बताइए हमें नीचे कमेंट बॉक्स में और भी ऐसे ही लेटेस्ट अबडेट के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को